नमस्कार में कवीताउनियाल आप देखरें मीडिया टूरे टीवी फलस्तिनी राष्टपती महमूद अब्बास द्वारा मुहम्मद मुस्तफा को फलस्तिन का नया पीम न्यूक्ट किये जाने के बाद फलस्तिन एथोरिटी और हमास के बिच खिस्तान शुरू हो गई है फलस्तिन के नए पीम की न्यूक्टी से हमास फलस्तिनी राष्टपती महमूद अब्बास से नराज हैं हमास का कहना है कि ये फैसला उससे विचार विमर्श किये बिना लिया गया है जो फलस्तिन के लोगों और उसके राष्टर हितों को नुक्सान पहुँचाएगी हमास के इस बयान के बाद महमूद अब्बास की पाटी यानि फलस्तिनी एथोरोटी ने हमास पर पलटवार करते हुए गाजा में जो कुछ भी हो रहा है उसके लिए हमास को जिम्मेदा ठहराया वहीं आमेरिका ने भी फलस्तिन के नई पीम की न्यूक्ति का स्वागत किया है अब ऐसे में माना जा रहा है कि फलस्तिन के नई पीम की न्यूक्ति आमेरिका की दवाब में की गई है नए PM की नियुक्ती के बाद हमास ने क्या कुछ कहा उसके बाद पलटवार करते हुए राश्यपती मेहमूद अब्बास की पार्टी ने इसका क्या जवाब दिया और अमेरिका का इस पर क्या कहना है पूरा मामला मैं आपको विस्तार से बताऊंगी अगर आपको नियूस अच्छी लगे तो नियूस को लाइक करें अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे मीडिया चोड़े टीवी चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी हर्वेट सबसे पहले आप तक पहुँचे हमास का कहना है कि ये फैसला उससे बाचित किये भी न लिया गया है वो भी ऐसे समय में जब रूस की राजधानी मौस्कों में फलसिंग के सभी संगठनों की एक बैठक हुई जिसमें मेहमूद अबास की पार्टी ने भी हिस्सा लिया इस बैठक का मकसद गाजा और फलसिंग की सभी संगठनों के बिच फासलों को खात्म करना था हमास में एक बयान जारी करते हुई कहा है कि हमास इस फैसले को लेकर अपनी नराजगी जाहिर करता है जिसने हमारे लोगों और हमारे राश्टे हितों को नुक्सान पहुचाया है एक लेक्ती द्वारा फैसला लेने और देश के लोगों की सहमती के बीना नई सरकार बनाने से मदबेत और गहराएंगे इसके जवाम में राश्टे महमुद अबास की पार्टी ने गाजा में जो कुछ भी हो रहा है उसके लिए हमास को दोशी ठहराया क्योंकि उसने इतनी बड़ी कारवाई को अंजाम बीना पुछे दिया था फताय ने अपने बयान में कहा कि हमास ने ऐसा करने से पहले फलस्तिनी नेताओं से विचार उमर्ष किया था अमेरिका ने इस पर क्या कहा मैं आपको वो भी बता देती हूँ दरसर फलस्तिनी राश्पती महमूद दबास के उपर फलस्तिन एथरोटी में सुधार करने के लिए अमेरिका का दबाव है अमेरिका चाहता है कि इस्राइल हमा जुआ खत्म होने के बाद गाजा का शाषन फलस्तिन एथरोटी ही सामभाले इसने अमेरिका ने मुस्तफा की नियुक्ति का स्वागत किया है और जल से जल सुधार कमेटी बनाने की अपील की है फलस्तिन के वेस्ट बैंक की जिमेदार ये समालने वाली फलस्तिनी एथरोटी की तरफ से नई प्यम की न्यूक्ति को अमेरिका के दबाब के रूप में देखा जा रहा है क्योंकि ये न्यूक्ति ऐसे समय पर हुई है जब गाजा में भीशन जंक चाल रही है और अमेरिका फलस्तिनी राज़िती में सुधार करने के लिए फलस्तिन के राश्रपती महमूद अब्बास पर दबाब बना रहा है राश्यपती मेहमूद अब्बास ने फलस्तिन का परधान मंत्री जिसरी चुना है वो आमेरिका में पड़े लिखे और विश्ल वैंक में भी काम कर चुके हैं इतना ही नहीं मुस्तफा लंबे समय से रास्यपती महमूद अब्बास के आर्थिक सलाकार भी रह चुके हैं आपकी इस नियूस पर क्या रहा है मुझे कमेंट करकी जरूर बताईएगा अब मैं आपको जल्दी अगली अबेड के साथ विलूँगे शुक्रिया